हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ एक बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो लेकर आए हैं। आज हम आपके साथ कोट कॉलर का एक वीडियो शेयर करेंगे। इस डिज़ाइन को आप कुर्ते में, किसी टॉप में या किसी शर्ट में बनाकर रेडी कर सकते हो। आजकल कोट सेट का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, तो मैंने ये कोट सेट बनाया है, तो आपको इसका वीडियो मैं बहुत ही जल्द दूंगी। लेकिन सबसे पहले मैं कॉलर का वीडियो दे रही हूँ, क्योंकि इसको आप पहले बनाना सीख लीजिए, आपको फिर मैं बाद में सारी कटिंग और स्टिचिंग इसकी बताती हूँ। तो यहाँ पे हमने शर्ट की कटिंग कर ली है। नॉर्मल शर्ट की कटिंग करनी है। गले की चौड़ाई ऊपर से साढ़े तीन इंच ले ली है और नीचे की तरफ हमने गले की लंबाई चार इंच ली है। तो यहाँ पे चार इंच गले की लंबाई ली है, साढ़े तीन इंच चौड़ाई ली है। एक बॉक्स बना लेंगे। इसकी हमने इस तरह हल्की सी गोलाई देते हुए कटिंग करनी है। प्रॉपर यू नहीं लगाना है, हल्का सा वी में इस तरह गोलाई लगाएंगे इसकी और इसकी कटिंग कर देंगे। Gents Collar बनाने का सबसे आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर करूंगी। जो बिगनर है उनको भी बहुत जल्दी समझ आ जाएगा। कॉलर बनाने के लिए तो यहाँ पे हमने कपड़ा लिया है। कपड़ा आपने सेम लेना है। इसकी लंबाई चौदह इंच है और जो चौड़ाई है वो ग्यारह इंच है। इसको हाफ में फोल्ड कर लिया है। अभी जो गले की हमने कटिंग करी थी बीच में से, उसको पहले इसके ऊपर रखना है और एक ड्रॉ कर लेना है सेम टू सेम जैसे हमने कटिंग किया था। उसी गले को हम यहाँ भी कट कर लेंगे इस कपड़े के ऊपर। इस कपड़े के अंदर मैंने फ्यूज़ पेपर लगा दिया था ताकि थोड़ी सी स्टिफनेस हो जाए कॉलर में, कॉलर हमारा फिनिशिंग से बन जाएगा। तो यहाँ पे हम एक दो इंच का निशान लगाएंगे और यहाँ पे छोटा सा कट लगा लेंगे दोनों साइड में। ये जो निशान है हमारा कॉलर बनने में हेल्प करता है। अब हम यहाँ पे गले की डीपनेस लगा लेते हैं। गला डीप जितना भी पहनना चाहते हैं, मैं जैसे यहाँ पे आठ इंच गला डीप लगा रही हूँ। ये जो कॉलर वाला गला होता है थोड़ा सा डीप ही बनता है, बिल्कुल ऊंचा इसको मत बनाइएगा, नहीं तो ये अच्छा नहीं लगेगा। अब हम इसको हल्का सा वी देते हुए इसमें यहाँ पे एक लाइन बना लेंगे, जैसे एक पॉइंट का वी हमने इसमें दिया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। बाहर की तरफ से तीन इंच कपड़ा छोड़ते हुए इस तरह हमने कट कर लेना है। शेप आप देख लीजिए। नीचे की तरफ कप-, कपड़ा अभी थोड़ा बड़ा हुआ है, इसको हम इतना ही रख लेंगे। बाद में जब हम इसको सिलेंगे तो आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे पीछे वाले गले में भी हमने साढ़े तीन इंच की एक कटिंग करनी है और डेढ़ इंच हमने इसको डीप रखना है। साढ़े तीन इंच चौड़ा और डेढ़ इंच डीप हम ये पीछे का गला भी कट करेंगे। अब हम आगे के गले में, जैसे आगे के पल्ले में नेक बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप सबसे पहले देखिए इस तरह आपने इसको रखना है सीधा, और ये जो हमने नेक बनाया था इसको हमने साइड से फोल्ड कर लिया है। और कॉलर बनाने के बाद जो एक्स्ट्रा होगा उसकी हम कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे हमने शर्ट को इस तरह खोल के रख लिया है। अब इसको कॉलर को इसके ऊपर रखेंगे। यहाँ पे आपने शर्ट के अंदर भी सेंटर का निशान बना लेना है। अब हम इसको इसके ऊपर रखते हैं। ये जो हमने यहाँ पे दो इंच का निशान बनाया था वहाँ से इसको सिलना शुरू करेंगे। पूरे में नहीं सिलना है, पहले यहाँ से दो इंच का जो निशान बनाया था उसके अंदर सिलेंगे। और जैसे जैसे मैंने आपको शेप लगाकर बताई थी ये कट वाली, सेम वैसे ही इसको सिलना है। ऊपर से थोड़ी सी चौड़ाई में और नीचे से हम इसको नैरो करते हुए सिल लेंगे, जिससे ये कट बहुत ही फिनिशिंग से बन जाएगा। सेम वैसे ही हमने दूसरी साइड करना है। इस कट को हमने दो इंच तक सिलना है, जो हमने दो इंच का ये निशान लगाया था। अब सिलाई को हम यहाँ पे बंद कर देंगे, धागे को डबल करके सिलेंगे और यहाँ पे बीच में जो कट है उसको भी सिल देंगे और यहाँ पे छोटे छोटे नॉचेस लगाएंगे। सिलाई कटने का ध्यान रखिएगा कि कोई भी सिलाई आपकी कटे ना। और इसको अब हम टर्न कर लेते हैं। टर्न करके इस तरह पीछे की तरफ करेंगे तो कॉलर का जो हाफ हिस्सा होता है नीचे वाला वो हमारा बन गया है। नीचे की जो हमारी कॉलर की पट्टियाँ होती हैं वो इस तरह बन जाएंगी। अब ऊपर के हिस्से में पहले आपने इस तरह सिलाई लगा देनी है। नीचे के हिस्से में तो हमने ये सिलाई लगा दी थी, ये पलटी कर दिया था, लेकिन ऊपर का हिस्सा हमारा खुला है तो दोनों कपड़ों को हमने इस तरह अटैच कर देना है। दूसरी साइड भी हम सेम अटैच कर देंगे तो यहाँ पे हमारा कॉलर का हिस्सा जुड़ेगा। और यहाँ पे अब देखिए, यहाँ पे इसको आप तुरपाई कर दीजिए। ये जो कपड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा था उसको मैंने इस तरह कट कर दिया है। इसको फोल्ड कीजिए और यहाँ पे तुरपाई कर दीजिए। देखिए तुरपाई करने के बाद हम इसमें कॉलर जोड़ेंगे। अब हमने पीछे के हिस्से में इस तरह आगे वाले हिस्से को जोड़ देना है। दोनों तीरों को आपस में इस तरह मिलाना है और ये सिलाई लगा देनी है। उसके बाद मैं आपको collar cutting का तरीका भी बताऊंगी। collar cutting का आप तरीका जो है वो ध्यान से देखिएगा, उसी में जो वीडियो है सारा कंप्लीट होगा। अब हम सबसे पहले गले की गोलाई देख लेंगे। जो हमारा ये सिला हुआ दो इंच का हिस्सा है वो आपने छोड़ देना है, बाकी का हिस्सा हम इस तरह नाप लेंगे। आपने कॉलर को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, यानी कि गले को बिल्कुल खींचना नहीं है। अगर आप खींच के बनाओ नापोगे तो आपका जो कॉलर है वो बड़ा हो जाएगा। इस तरह मैं इसको नाप लेती हूँ। ये तकरीबन हमारा साढ़े सतारह इंच के करीब आया है, तो मैं यहाँ पे इसको सत्रह इंच के करीब रख लूँगी। तो यहाँ पे बुकरम ली है हमने, बुकरम की लंबाई हमने अठारह इंच ली है, जो चौड़ाई है वो हमने चार इंच ली है। अठारह इंच को हमने फोल्ड कर लिया है। यहाँ पे ऊपर की तरफ आधे इंच का एक निशान लगाकर सीधी लाइन बना लेनी है। और यहाँ पे जितना आपने शर्ट के अंदर गले की चौड़ाई रखी थी, जैसे साढ़े तीन इंच हमने गले की चौड़ाई रखी थी, तो यहाँ पे साढ़े तीन इंच का निशान लगाइए। यहाँ पे जो आपका कॉलर है वो सत्रह इंच रेडी था, तो साढ़े आठ इंच का यहाँ पे एक निशान लगा लेंगे। अब हमने ऊपर की तरफ यहाँ पे डेढ़ इंच का एक निशान और लगाना है। इस तरह डेढ़ इंच के निशान को लगाकर हमने इसको शेप दे देना है। हल्की सी गोलाई देते हुए हम साढ़े तीन इंच वाले निशान से इसको मिला देंगे और ये कॉलर की शेप हो जाएगी। अब हम इसको इस तरह देखिए, मैं आपको यहाँ पे भी एक शेप देना बताऊंगी। ये जो आधे इंच का कपड़ा है वो ये बुकरम है हमारी एक्स्ट्रा है, इसको हमने बाहर की तरफ कर देना है। यहाँ से हम जो डेढ़ इंच का निशान लगा के हटे हैं उसके नीचे की तरफ आपने इसको तिरछा कर देना है और यहाँ पे हल्की सी गोलाई दे देनी है आधे इंच की। ये जो शेप है ये हमारा सिलाई में आएगा, ऊपर का हिस्सा हमारा बाहर की तरफ आएगा। तो ये देखिए कॉलर की शेप आपने इस तरह लगानी है। अब हम इसकी कटिंग कर सकते हैं, बिल्कुल रेडी है ये कटिंग होने के लिए। बीच में हमने एक पेन लगा दिया है जिसकी वजह से कॉलर हमारा हिलेगा नहीं कटते समय। नीचे की कटिंग कर दी है, अब हम ऊपर की कटिंग भी कर देंगे। कई लोग यहाँ पे सीधा कॉलर कट करते हैं, कई लोग थोड़ा सा तिरछा कट करते हैं। मैंने यहाँ पे इसको हल्का सा तिरछा कट किया है, इससे शेप अच्छी आती है।
ये आधे इंच की हमारी तिरछी है। अब हमने इसको पहले कपड़े के ऊपर अटैच कर लेना है। जो भी आपका कपड़ा है इसको मैंने इसके ऊपर पेस्ट कर लिया है और आधे आधे इंच की कटिंग एक्स्ट्रा की है कपड़े की। तो यहाँ पे जो ये नीचे का हिस्सा है ये हमारा शर्ट के साथ जुड़ेगा, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। और फिर इसी कपड़े को हम इस तरह फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगा देंगे। सिलाई हमने लगा दी है। अब इसी कॉलर के बराबर हमने एक कपड़ा और लिया है, सेम इसी नाप का कट करना है और इसके ऊपर रखते हुए हमने जिस साइड फोल्ड किया है उस साइड नहीं, जो दूसरी साइड है हमारी ये वाली, इसको हमने इस तरह बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगानी है। कॉलर के बिल्कुल किनारे किनारे पे हमने सिलाई लगाई है। अब हम इस पर हल्के हल्के कट्स लगा के इसको इस तरह फोल्ड कर देंगे। आपने कॉर्नर इसकी अच्छी तरह निकालनी है। अब सीधा करने के बाद आपको समझ आएगा कि कॉलर कितना अच्छा फिनिशिंग से निकल गया है। एक्स्ट्रा धागे वगैरह सारे निकाल दीजिए। कॉलर देखिए कितना फिनिशिंग से बना है। अब हम इस कॉलर को इस तरह हाफ में कर लेंगे और यहाँ पे एक हल्का सा कट लगा लेंगे जिससे आपको हाफ के निशान का पता चलेगा। अब आपने शर्ट में भी हाफ के निशान को मेंशन करना है, तभी आपको समझ आएगी। यहाँ पे अब हमने शर्ट ले ली है। शर्ट के बैक के पल्ले में हमने इस तरह हाफ का निशान लगा लेना है। जो कॉलर का हाफ है यहाँ पे हाफ हमेशा मैच होना चाहिए, तभी आपका कॉलर अच्छी तरह बनता है। अब इसको जोड़ने का तरीका आप देख लीजिए। जो हमारी ओपन वाली साइड होती है, जिस साइड हमने सिलाई नहीं लगाई है उस साइड से इसको सिलना शुरू करना है। और इस चीज़ का ध्यान रखिए कि शर्ट का कपड़ा अभी हमारी सीधी तरफ होना चाहिए। शर्ट हमने सीधी तरफ रखी है और कॉलर हमने इस तरह खुली की तरफ रखा हुआ है। और ये जो हमारी सिलाई लगनी है, जो हमने दो इंच की सिलाई के बाद छोड़ा था कपड़ा, वहाँ पे हमारी सिलाई लगनी शुरू होनी है। अब इसको हम मैच करेंगे आपस में। यहाँ पे दोनों निशानों को आपने अच्छी तरह मैच करना है और बिल्कुल कॉर्नर से सिलाई को लगाना शुरू करना है। अब हम दो दो पॉइंट का गैप देते हुए, क्योंकि हमने जो कटिंग रखी थी वो हमारी दो पॉइंट की ही थी, तो दो पॉइंट की हमारी सिलाई चलेगी। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, नहीं तो कॉलर आपका कहीं से कम कहीं से ज़्यादा हो जाएगा। अब हम इसको रखते हुए ऐसे सिल देंगे। और एक चीज़ का आपने ध्यान रखना है, ना ही तो आपने कॉलर को खींचना है, ना ही आपने कॉलर वाली शर्ट को खींचना है, यानी कि शर्ट वाले कपड़े को खींचना है। दोनों को आप ढीला छोड़ के सिलेंगे। अगर आप एक भी कपड़े को खींच लोगे तो या तो आपका कॉलर बढ़ जाएगा या फिर आपकी शर्ट का गला बढ़ जाएगा। दोनों में, दोनों को आपने ढीला छोड़ के सिलना है। अब हम ये देखिए सेकंड वाला जो हमारा मार्जिन है, निशान है, उसके ऊपर हम इसको अच्छी तरह मैच करते हुए सिल देंगे। अगर आपका कॉलर कम या ज़्यादा हो रहा है, इसको खींचे बिल्कुल भी ना, ढीले हाथ से सिले, नहीं तो इसमें झोल आ जाएगा। अब यहाँ पे सिलाई को आप थोड़ा सा डबल कर दीजिए और कट करने के बाद इसको हम इस तरह टर्न कर लेते हैं। टर्न करने के बाद अब देखिए सिलाई को आपने अंदर की तरफ डाल देना है और इसके ऊपर एक सिलाई और लगानी है फिनिशिंग की। यहाँ पे अगर आप तुरपाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन वो इतनी अच्छी नहीं लगती है। यहाँ पे एक सिलाई ही लगा दें तो बेटर लगेगी। यहाँ पे इस सिलाई को आप दबाते हुए लगाएं। जो अंदर के मार्जिन्स हैं और अंदर की सिलाइयाँ हैं वो बिल्कुल विजिबल नहीं होनी चाहिए। इसको आपने अंदर की तरफ करके ही लगाना है।
अब आपको एक तरीका और बताऊंगी, कई लोगों का कॉलर खींचता रहता है गले से और टाइट होता है कॉलर, गले पे फील होता है, वो चीज़ आपको मैं बताऊंगी क्यों होता है, उस चीज़ को भी आपने इसमें करना है। अब हम इस सिलाई को पहले कर लेते हैं कंप्लीट। कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि कॉलर कितना फिनिशिंग से और कितना बढ़िया तरीके से ये बनकर रेडी हुआ है। तो लीजिए कॉलर हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको इस तरह सीधा कर लेते हैं और इसको टर्न करेंगे। इसको हाफ में आपने इसको फोल्ड करना है। हाफ में फोल्ड करने के बाद इसकी जो लुक है वो आपको समझ में आएगी और इसको आप एक बार प्रेस कर दें। अब मैंने आपको बोला था कि यहाँ पे कॉलर कईयों का खिंचता है, तो आपने यहाँ पे जो ये कपड़ा है तीरे वाला, इसको कट कर देना है, साइड से निकाल देना है। मतलब सिलाई जो है वो नहीं कटनी चाहिए, बस आपने कपड़े को काटना है और इसको इस तरह अच्छी तरह सेट करना है। तो लीजिए कॉलर हमारा बनकर तैयार हो गया है, बहुत ही फिनिशिंग से बना है। यहाँ पे अगर आप बटन लगाना चाहते हैं लेडीज़ कुर्ते में तो बटन लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसमें नहीं लगाऊंगी क्योंकि ये हमारा प्रिंट वाला कुर्ता है। तो इसकी कटिंग और स्टिचिंग मैंने आपको बहुत ही ईजी तरीके से बताई है, आप इसको बना सकते हैं। ये हमारा कोट सेट है, इसकी जो कटिंग और स्टिचिंग है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.